Hello dear student, once again welcome back in your best channel M S coaching institute. Friend, आज मैं आपको Phenol के कितने रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स होते हैं, कैसे वो ड्रॉ होते हैं, ये सब मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहला चीज कि Phenol क्या होता है, तो आप याद रखिएगा benzene रिंग में अगर डायरेक्टली OH जुड़ जाए, ये जैसा यहाँ पे जुड़ा हुआ है, तो आप उसे Phenol बोलेंगे। ये जो बना हुआ रिप्रेजेंटेशन है ये Phenol का है। दूसरा चीज, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर क्या होता है, तो जब किसी भी मॉलिक्यूल में जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं अगर वो शिफ्ट हो, अगर वो शिफ्ट हो, अपने पोजीशन को चेंज करें कंटिन्यूअस, तो उस तरह की कंडीशंस को हम कहते हैं कि ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हम बना रहे हैं। कहां कहां शिफ्ट हो रहा है मॉलिक्यूल में जब हम उसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कहलाता है, और इस तरह के फिनोमिनोन को हम रेजोनेंस कहते हैं। तो आइए Phenol में हम देखते हैं। सबसे पहला चीज, यहाँ पर लुईस डॉट स्ट्रक्चर जब बना, आप बनाओगे तो ऑक्सीजन के पास दो लोन पेयर होता है और एक लोन पेयर क्या करता है, ये शिफ्ट होता है। और जैसे ही एक लोन पेयर यहाँ शिफ्ट होता है तो अगेन आप यहाँ पर अब देखिए प्रॉब्लम क्या आना शुरू होगा। यहाँ पर जैसे ये होगा तो ये डबल बॉन्ड बनाएगा और इस साइड में भी डबल बॉन्ड है, तो कभी भी back to back double bond नहीं हो सकता। इसी वजह से जब ये लोन पेयर यहाँ शिफ्ट होगा तो यहाँ पर क्या होगा, ये वाला बॉन्ड जो है शिफ्ट होगा। अब ये बॉन्ड में याद रखिएगा कभी भी डबल बॉन्ड है तो एक सिग्मा और एक पाई होता है, तो मैंने यहाँ लिख दिया ये pi bond है, और ये क्या होगा, pi bond अपना इलेक्ट्रॉन शिफ्ट करना शुरू कर देगा। ठीक है, ये यहाँ शिफ्ट कर दिया। अब यहाँ पर डबल इंडेड एरो का मतलब ये होता है जब आप डबल इंडेड एरो बनाते हैं तो इसका मतलब ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर को शो कर रहा है। ठीक है, अब यहाँ पर क्या हो चुका है सेकंड केस में, ये लोन पेयर यहाँ शिफ्ट हो चुका है तो ये डबल बॉन्ड बना लिया। अब ऑक्सीजन ने अपना एक लोन पेयर शिफ्ट किया तो उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज लग जाता है, और एक जो लोन पेयर अभी भी बचा हुआ उसको मैंने यहाँ पर रिप्रेजेंट कर दिया है। अब यहाँ डबल बॉन्ड बन चुका है और ये अपना इलेक्ट्रॉन यहाँ पर शिफ्ट कर चुका है pi bond वाला, तो यहाँ पर ये वाला कार्बन कैसा हो चुका है, निगेटिव हो चुका है। अब ये क्या करता है, अपने बॉन्ड को यहाँ पर शिफ्ट करता है। ठीक है, अब अगेन सेम प्रॉब्लम आता है कि ये यहाँ पर जब डबल बॉन्ड बनाएगा तो back to back double bond दो नहीं हो सकते, इसी वजह से ये वाला भी pi bond क्या होता है, आगे की तरफ, अगले कार्बन की तरफ मूव कर जाता है अपने इलेक्ट्रॉन लेकर के। इसके बाद थर्ड वाले केस में ये सब स्ट्रक्चर सेम रहेगा, ये पॉजिटिव ही रहेगा। ठीक है, अब यहां पर देखिए ये जो यहां पर शिफ्ट हुआ तो ये देखिए डबल बॉन्ड बन गया, डबल बॉन्ड बन गया, और ये क्या किया, अपना ये जो इलेक्ट्रॉन लेकर के आगे pi bond बढ़ा था ये इस तरफ शिफ्ट हो जाता है। ठीक है, अब ये शिफ्ट हुआ तो अगेन यही सेम प्रॉब्लम होगा कि जब ये यहाँ शिफ्ट करने की कोशिश करेगा तो यहाँ डबल बॉन्ड बनेगा, फिर यहाँ पर पहले से ही डबल बॉन्ड है तो back to back again same problem आएगा, डबल बॉन्ड नहीं हो सकता। इसी वजह से ये pi bond अपने आप को क्या करेगा, अपना इलेक्ट्रॉन लेकर के अगले कार्बन पर शिफ्ट हो जाएगा। नेक्स्ट स्ट्रक्चर्स में क्या होगा, ये ऑलरेडी बन चुका है डबल बॉन्ड, ठीक है। अब क्या होगा, ये जो यहाँ पर शिफ्ट हुए भाई साहब अपना इलेक्ट्रॉन लेकर के, तो यहाँ पे डबल बॉन्ड बन गया। और ये जो pi bond आगे की तरफ मूव हुआ था, ये देखिए ये जो मूव हुआ था, अब ये क्या करेगा, आगे की तरफ अपना बॉन्ड शिफ्ट करेगा। और जैसे ही अपना बॉन्ड आगे की तरफ शिफ्ट करेगा तो सेम यहाँ डबल बॉन्ड बनेगा और यहाँ पर पहले से डबल बॉन्ड है, और फिर back to back double bond दो नहीं हो सकते, इसीलिए ये अपना बॉन्ड आगे की तरफ शिफ्ट करता है, मतलब अपने इलेक्ट्रॉन को आगे की तरफ शिफ्ट कर लेता है। और इस तरह से फाइनली एक स्ट्रक्चर यहाँ पर बनकर के तैयार होता है, जहां पर ये देखिए डबल बॉन्ड हमारा पहले से बन गया, ये यहाँ पर बन गया, और ये जब यहाँ पर शिफ्ट होगा तो देखिए डबल बॉन्ड यहाँ पर बन गया, और इसने अपने इस इलेक्ट्रॉन को अगेन ऑक्सीजन ने क्या कर लिया, फिर से गेन कर लिया और सिंगल बॉन्ड बन करके तैयार हो गया। तो इस तरह से Phenol के टोटल फाइव resonating स्ट्रक्चर पॉसिबल होते हैं और सभी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर को डबल एंडेड एरो से हम क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं। सो आई होप सो कि आपको Phenol का रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कैसे ड्रॉ होता है, कितने टोटल फाइव resonating स्ट्रक्चर बनते हैं जो मैंने आपको बताया, ये भी पता चल चुका होगा। तो अगर आपको लग रहा है कि ये आपके लिए वीडियो काम का है तो आप लाइक करें, हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, और हाँ दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you so much for watching this video and have a nice day.